कितने पानी में। सो, आज जो जो उन्होंने बॉलिंग की है मेरे ख्याल से इतनी बड़ी bowling performance।
Pakistani media Indian team की इतनी ज्यादा बुराई कर रही है। कल मैचेस जीतने के बाद श्रीलंका के अगेंस्ट इंडियन टीम ने मैच जीता, उसके बाद वो लोग काफी ज्यादा बुराई कर रही है। अब देखो यहाँ पे ना पाकिस्तानी मीडिया को और कोई काम धंधा है नहीं, उनके लिए सिर्फ दिन भर इंडिया, इंडिया के पॉलिटिशियंस, मोदी, विराट कोहली, रोहित शर्मा, ये सभी है, दिन भर इन सब के ऊपर न्यूज चलाते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे वो लोग अगर हमारा मुकाबला अभी नहीं कर पा रहे हैं तो वो लोग अब हमारी बुराई कर रहे हैं। और पता है किस तरह की बुराई कर रहे हैं? ट्विटर पे ट्रेंड चलाया जा रहा है कि जो बॉल है उस बॉल में कुछ सस्पिशियस चीजें हैं, जिसके बाद आईसीसी को ना इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। मतलब कोई बात में लॉजिक ही नहीं है यार। और इन सब बातों पे वो लोग यहाँ पे रिएक्शंस दे रहे हैं कि इंडियन टीम इतनी भयंकर तरीके से कैसे खेल रही है, कुछ तो सस्पिशियस है, इंडियन टीम के प्लेयर ने कुछ तो गंडगोल किया है, इंडियन टीम के प्लेयर ने कुछ तो बुरा किया है। मतलब पाकिस्तान मीडिया पागल हो गई है दिन भर यहाँ पे चिल्ला चिल्ला के कि इंडियन टीम जो है वो इतना अच्छा कैसे खेल रही है। उनको विश्वास ही नहीं हो रहा है कि इंडियन टीम इतनी अच्छा खेल रही है। अब मैं आपको बता रहा हूं कल के मैचेस के बारे में। कल टीम इंडिया ने श्रीलंका को पचपन रन पे समेट दिया। एशिया कप का यहाँ पे हाईलाइट वाली चीज अगर याद दिलाओ तो वहां पे इक्यावन रन पे समेटा था, यहाँ पे पचपन रन पे समेटा। तो अभी भी पाकिस्तान मीडिया क्या कह रही है पता है कि श्रीलंका वाले ने मैच फिक्स किया था इंडिया के साथ। अबे मेरे भाई, मैच फिक्स के भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। यहाँ पे एक ये चार रन पे, सॉरी तीन रन पे चार विकेट, ये कोई मैच फिक्सिंग हुआ? ये कोई मैच फिक्सिंग हुआ है तो किसी को भी पता चल जाएगा भाई ये मैच फिक्सिंग नहीं है। श्रीलंका के जो बैट्समैन है ना वो हमारे बॉल खेल ही नहीं पाते। और ये बात यहाँ पे पाकिस्तानी मीडिया को, पाकिस्तान के लोगों को समझ नहीं आती। ये लोग पागल हुए पड़े हैं, मतलब पूरे तरीके से पागल हुए पड़े हैं कि भाई पाकिस्तान के जो क्रिकेटर्स इतने अच्छे क्यों नहीं खेलते हैं, पाकिस्तान के प्लेयर्स इतने अच्छे क्यों नहीं खेलते, इंडियन टीम के प्लेयर्स इतने अच्छे कैसे खेल रहे हैं, वर्ल्ड कप में यहाँ पे इतना अच्छा परफॉर्मेंस इंडियन टीम की तरफ से कैसे आ रहा है। तो पूरा पागल हुए पड़े हैं। और मैंने बहुत सारे न्यूज चैनल के यहाँ पे वीडियोस देखे, बहुत सारे, मैं चला नहीं सकता क्योंकि कॉपीराइट्स वगैरह आते हैं, लेकिन अगर सच्ची में मैं चला पाता ना तो मैं एक एक को जवाब देता। यहाँ पे समा टीवी में एंकर्स आके कहते हैं कि टीम इंडिया है वो ऐसी है, आ, कोई और न्यूज चैनल है उसमें टीम इंडिया आके कहती है, मतलब कोई एंकर आके कहता है कि टीम इंडिया ऐसी है, बुरी टीम है। आ, कोई यहाँ पे कंटेंट क्रिएटर है, जैसे ये कि भाई हमारा एक छुचुंदर है, वो कहता है पाकिस्तान से कि टीम इंडिया नहीं जीतेगी, टीम इंडिया को जीतने नहीं देंगे, मैं श्रीलंका को सपोर्ट करें, लेकिन टीम इंडिया बाद में जीत के उसकी ले लेती है। तो बहुत सारे न्यूज चैनल वाले ऐसे हैं जो टीम इंडिया की बुराई करते हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन टीम इंडिया उन सब की चीजों पे क्या करता है, ताला लगा देता है, मुंह पे टेप लगा देता है कि भाई तेरी औकात वहीं पे, तू वहीं पे रह। और यही चीज मुझे टीम इंडिया की अच्छी लगती है। देखो पाकिस्तान के लोग कहते हैं ना कि भाई प्यार मोहब्बत बांटो, ये करो वो करो, लेकिन घंटा मेरा ये भाई आप लोग यहाँ पे प्यार मोहब्बत नहीं करने लायक हो, क्योंकि अगर इधर से प्यार जाएगा तो उधर से भाई फिर और ही आएगा।
ये चीज़ है, समझ रहे हो। वही बात मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि पाकिस्तान मीडिया पूरी पागल हुई पड़ी है, रिएक्शंस दे रहे हैं, अलग अलग तरीके के रिएक्शंस दे रहे हैं कि विराट कोहली ने मतलब सेंचुरी मार दी, घूस खाया था, मतलब ये सब चीजें। विराट कोहली नहीं सेंचुरी मारा उसमें विराट कोहली घूस खाया है, <laughs> मतलब लॉजिक नहीं भाई, बिना लॉजिक वाले बात ये लोग यहाँ पे कर रहे हैं, बिना लॉजिक वाले, मतलब ना बातों में ना हाथ है ना पैर है ना सर है, कुछ नहीं है यहाँ पे। ये मैं सच्ची कहता हूँ, मतलब ये लोग मतलब ऐसे ही रहेंगे जिंदगी भर, और टीम इंडिया जो है इसी तरह इन लोगों को जलाते रहेंगे, इसी तरह इन लोगों को जलाते रहेंगे। और मैं तो चाहता हूँ कि अभी सेमीफाइनल में भी इस तरह की परफॉर्मेंस आए। टीम इंडिया अगर सेमीफाइनल में परफॉर्मेंस आए तो फिर तो ये लोग हार्ट अटैक से ही मर जाएंगे भाई कि क्यों मतलब इस तरह की चीज़ें कैसे हो गई, टीम इंडिया इस तरह की चीज़ें कैसे कर दी, मतलब ये वो ऐसी वैसी चीज़ें, मतलब आप समझ रहे हो, ये सारी चीज़ें जो है वो अभी पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से आएंगे। हालांकि बहुत अलग अलग रिएक्शन आ रहे हैं, मैं हो सके तो मैं एक दो क्लिप्स यहाँ पे और नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा, उसमें डाल दूंगा। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पूरी पागल हुई पड़ी है, पाकिस्तान के जो मीडिया है, जो लोग हैं, शोएब अख्तर से लेके सब पागल है, किसी को बिलीव ही नहीं हो रहा है कि टीम इंडिया इतनी अच्छी कर सकती है। इवन शोएब अख्तर वो कहती है टीम इंडिया को भाई इतनी रूथलेसली मत खेला। अबे क्यों ना खेले हम लोग इतनी रूथलेसली भाई, हमारे पास वो टैलेंट है तो हम खेलेंगे। आप कौन हो तो यहाँ पे बोलने वाले कि इतनी रूथलेसली मत खेलो। जब टीम इंडिया हारती है तो बहुत ज्यादा मजाक उड़ाते हो, अभी क्या हुआ भाई, आ गई ये फटके हाथ में। तो सीधी बात यह है, मैं बता रहा हूँ कि टीम इंडिया को लेके यहाँ पे बहुत सारी चीजें परसेप्शन जो कंटेंट क्रिएटर के मन में पाकिस्तान के अंदर, वो लोग भाई बहुत गंदे तरीके के यहाँ पे जो चीजें हैं वो टीम इंडिया के बारे में बता रहे हैं।